PaiDefenceacademy के Online Platform पर आप सबका स्वागत है। Airforce एक्स और वाई ग्रुप की तैयारी करने वाले विद्यार्थी हाल ही में 4 नवंबर से 8 नवंबर के बीच में जो airforce का रिटन पार्ट जो होता है, यानी airforce के एग्जाम का जो है फर्स्ट स्टेप वो पूरा हो चुका है और बहुत सारे विद्यार्थी जो है उसमें से airforce का एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे, ये वो ऑलरेडी कॉन्फिडेंस में है। और जो विद्यार्थी airforce का एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे, यदि उनको ऐसा कॉन्फिडेंट है तो वो आगे से जो है airforce में आगे सिलेक्शन के लिए क्या प्रोसीजर होती होगी उसके बारे में जानने के लिए बहुत ज़्यादा तत्पर या उत्सुक रहे होंगे। बहुत सारे विद्यार्थी सोशल मीडिया पर या YouTube चैनल पर जो है बहुत सारी इसकी आगे की सिलेक्शन की प्रोसीजर क्या है उसके बारे में सर्च करते होंगे, लेकिन आप उससे थोड़ा अवेयर रहेगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे फेक YouTube चैनल है जो आपको बहुत सारी फर्जी इंफॉर्मेशन भी देते हैं, मतलब वो कोई ऑथेंटिक नहीं होती है। लेकिन PaiDefenceacademy के माध्यम से airforce की सिलेक्शन की प्रोसीजर के रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन दी जाएगी वो सारी की सारी आप एज ए ऑथेंटिक मानिएगा, वो एकदम परफेक्ट वे में आपको प्रोवाइड की जाएगी। क्योंकि हम PaiDefenceacademy में पिछले तेरह सालों से केवल और केवल airforce, आर्मी और नेवी यानी DefenceExam की ही तैयारी करवाते हैं। इसके अलावा हम कोई क्लास से कंडक्ट नहीं करते हैं। तो यहाँ से जो भी इंफॉर्मेशन मिली जाएगी वो आपको एकदम परफेक्टली मिल जाएगी। आज मैं आपको airforce का जो फर्स्ट स्टेप है, रिटर्न का एग्जाम जिन बंदों के क्लियर हो जाएगा उन बंदों को जो है आगे सेकंड जो स्टेप होता है और उस सेकंड स्टेप में जो आपका फिजिकल एडेप्टेबिलिटी टेस्ट, ठीक है, या जो बाद वाला जो मेडिकल है उस एडेप्टेबिलिटी टेस्ट और जो फिजिकल है या आपका जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो उसका ग्रुप डिस्कशन है, उस ग्रुप डिस्कशन में कौन-कौन से इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो पिछले सालों में airforce के द्वारा आयोजित एग्जाम में उन टॉपिक के बारे में आपको जीडी में जो है ग्रुप डिस्कशन के लिए दे चुके हैं, वो इम्पोर्टेंट टॉपिक आप जो है एक बार परफेक्टली कर लीजिए। इस वीडियो के माध्यम से मैं केवल आपको ये बताऊंगा कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जो पिछले साल विभिन्न airforce के एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और सबसे लेटेस्ट हाल ही में jodhpur में जो है airforce की तरफ से ओपन रैली कंडक्ट की गई थी, उस ओपन रैली में भी कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जिसे आपको ग्रुप डिस्कशन के बारे में दिया गया था, उस टॉपिक का भी हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे। तो आप लोग इस टॉपिक को जो है लगभग जिसको भी भरोसा है कि मैं airforce का एग्जाम क्लियर कर लूँगा, वो आप इन टॉपिक को अभी से जो है प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिएगा।
आपको PaiDefenceacademy की ओर से एक और वीडियो मिलेगा जिसमें आपको ग्रुप डिस्कशन में कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी है, अपने आप को सेल्फ इंट्रोड्यूस कैसे करना है, क्या जीडी में आपको जो है बोलना है या कौन सी चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, ये भी जो है दूसरे वीडियो के माध्यम से आपको डिस्कस कर दिया जाएगा। इस वीडियो में मैं केवल उन टॉपिक के बारे में डिस्कस करूंगा जिन टॉपिक को airforce में ग्रुप डिस्कशन में पूछा जा चुका है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, बहुत सारे टॉपिक ऐसे हैं जो रिपीट होते हैं, लगभग बहुत कुछ बैचेज में नया टॉपिक ऐड कर दिया जाता है, बाकी लगभग हंड्रेड परसेंट टॉपिक रिपीट होते हैं। अभी जो रैली कंडक्ट हुई थी उस रैली में मैक्सिमम या आप मान लीजिए कि अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट के आसपास पहले साल वाले जो टॉपिक है वो रिपीट हुए हैं, कुछ टॉपिक जो है उसमें आपको ऐड किए गए हैं। तो देखिए कौन कौन से टॉपिक आपको जो है पढ़े हैं, इन टॉपिक को आप अभी से जो है पढ़ना। अब देखिए टॉपिक का GD Topic का मतलब क्या है कि आपको जो है एक पैसेज दिया जाएगा, उस पैसेज के ऊपर आपको हेडिंग नहीं दी होती है, हेडिंग आपको अपनी ओर से ढूंढनी होती है। उस पैसेज को आपको पढ़ने के लिए वो अप्रोक्सीमेटली तीन, दो या तीन मिनट का टाइम देंगे और दो या तीन मिनट के टाइम में से आपको उस टॉपिक को पढ़ करके जिस समय आपको जीडी के लिए जिस समय ग्रुप डिस्कशन होगा, आप अपनी बारी जिस समय आती है उस टॉपिक में से आपको समराइज कुछ लाइनें बोलनी है। तो तैयारी करनी क्या, ये टॉपिक आपको जो है आ, बहुत सारे सोशल मीडिया है या YouTube पे बहुत सारे जगह पे आपको ये टॉपिक मिल जाएंगे और इन टॉपिक को आपको अपनी ओर से समराइज करने की कोशिश करनी है। मतलब मान लीजिए आपको दस लाइन का टॉपिक दिया हुआ है तो उसमें से अप्रोक्सीमेटली आपको इस प्रकार से समराइज करने की कोशिश करनी है कि आप उसमें अप्रोक्सीमेटली दो या तीन लाइनें जो है बोल सके और उसमें से इम्पोर्टेंट चीज़ें जो है वो चीज़ें आपको जो है नोट करनी है। ठीक है, टॉपिक कौन सा है देखिए आप, पहला आपका ये जो पढ़ा था पहला, देखिए सबसे पहला आपका पढ़ा था टॉपिक करप्शन। इस करप्शन का मतलब है आपका जो है भ्रष्टाचार। क्या है भ्रष्टाचार जो है, इस भ्रष्टाचार के बारे में जो है आपको टॉपिक मिला था और ये जो है टॉपिक कई बार रिपीट हो चुका है करप्शन वाला। उसके बाद में है आपका सेक्सुअल हरेसमेंट। ठीक है, जो सेक्सुअल हरेसमेंट होता है उस सेक्सुअल हरेसमेंट के बारे में भी आपको ये दिया था कि ठीक है। और उसके बाद में जो है आपका टीन एजर्स एक्सीडेंट, मतलब इसका एक टॉपिक पड़ा था जो टीन एजर्स एक्सीडेंट है उसका रीजन क्या है, क्या छोटे बच्चों को जो है बाइक या जो गाड़ी है वो चलाने देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। मेन आर्ग्यूमेंट यही था, क्या बच्चों को जो है गाड़ी चलाना अलाउ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखिए जीडी का टॉपिक लगभग ऐसा होता है जिसमें आपको जो है तर्क वितर्क करना है। कुछ लड़के ये कहते हैं कि नहीं मुझे बच्चों को जो है गाड़ी चलानी देनी चाहिए, और कुछ कहते हैं नहीं चलानी देनी चाहिए। मतलब आपको पास में एडवांटेज भी होना चाहिए और हर टॉपिक में उसका डिसएडवांटेज भी होना चाहिए। सिर्फ एडवांटेज भी नहीं बोल रहे हैं और सिर्फ डिसएडवांटेज भी नहीं बोल रहे हैं, एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों का जो है आपको समावेशन करके उसमें चलना है, ठीक है। फिर पढ़ा था आपका फिजिकल एजुकेशन, मतलब आपकी जो क्लासरूम एजुकेशन होती है उस क्लासरूम एजुकेशन के साथ में फिजिकल एजुकेशन कंपलसरी है या नहीं है, इस पर आपका डिबेट था, ठीक है। मतलब फिजिकल एजुकेशन होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए। फिर क्या कह रहा है, ऑनलाइन वर्सेज ऑफलाइन। airforce वाला ने बहुत पहले ही ढूंढ लिया है। आजकल जो है बहुत ज़्यादा एजुकेशन, ये टॉपिक दो साल पहले का है जो आपको जीडी में आया हुआ है, ठीक है। तो इस समय ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इस समय ये भी एज ए हॉट इश्यू है आपका कि online education versus offline education. कुछ लड़कों को ये लगता है, मतलब इसका क्या है कि ऑनलाइन एजुकेशन होनी चाहिए या फिर सिर्फ ऑफलाइन एजुकेशन ही होनी चाहिए, या फिर ऑनलाइन और ऑफलाइन एजुकेशन दोनों साथ साथ में होनी चाहिए। ये आपका टॉपिक था। तो ये देखिए, ये टॉपिक दो साल पहले आपके airforce के एग्जाम में आ चुका है, लेकिन इस समय क्योंकि हॉट इश्यू जो होते हैं या करंट जो इश्यू होते हैं उस करंट इश्यू पे ज़्यादातर आपको जो है जीडी का टॉपिक दिया जाता है। तो ऑनलाइन और ऑफलाइन एजुकेशन एट प्रेजेंट वर्तमान समय में जो है बहुत हॉट इश्यू है। सो इसको आप बहुत अच्छी तरह से इस समय प्रिपरेशन करके जाइएगा। फिर आपका न्यूक्लियर एंड जॉइंट फैमिली, मतलब आपने सुना होगा एकल और जो संयुक्त परिवार है, ठीक है, उनके अकॉर्डिंग आपके अकॉर्डिंग एकल परिवार उचित रहता है या फिर जॉइंट फैमिली जो है वो उचित रहेगी। एकल परिवार है तो उसके आपको एडवांटेज बताने हैं और जॉइंट फैमिली है तो उसके आपको एडवांटेज बताने हैं, ठीक है। या जॉइंट फैमिली का डिसएडवांटेज क्या है और आपका न्यूक्लियर फैमिली का जो है डिसएडवांटेज क्या है, ये चीज़ें आपको इसमें आनी चाहिए। फिर है वीमेन एम्पावरमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। महिला सशक्तिकरण जो होता है वो इसका होता है वीमेन एम्पावरमेंट, और ये टॉपिक कई बार आपका रिपीट हो चुका है। कई बार आप समझिए कम से कम पाँच सात बार ये जो वीमेन एम्पावरमेंट वाला टॉपिक आपका जो रिपीट हो चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद में है पॉवर्टी। अब पॉवर्टी जो है इसका मतलब आपका हो जाएगा गरीबी। देखिए गरीबी है पॉवर्टी, अब आपका इसका आर्ग्यू या इसके लिए डिबेट में आपका आता है जो पॉवर्टी है उसको आपको जो है कैसे उन्मूलन कर सकते हैं, या इंडिया में जो है पॉवर्टी की कंडीशन क्या है, ठीक है, या पॉवर्टी के लिए जो है जिम्मेदार कौन है, इस पे आपका डिबेट का पैराग्राफ आया था, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट जो है आपका है नेक्स्ट है आपका राइट टू फ्रीडम एक्सप्रेस, ठीक है। राइट टू फ्रीडम एक्सप्रेस का मतलब होता है अपनी जो है अभिव्यक्ति का अधिकार जो होता है वो अभिव्यक्ति का अधिकार कहाँ तक सीमित है और क्या इसको लेकर के जो है आप क्या सोचते हैं, क्या ये अभी जो चल रहा है वो है सही है या फिर इसको और ज़्यादा उन्नत बनाया जा सकता है, या फिर इसके जो यूजेज और मिसयूजेज जो है आपका फ्रीडम, ठीक है, इसके जो यूजेज और मिसयूजेज है उसके बारे में भी आपको इसका डिटेल से जो है एक्सप्लेन, डिटेल से एक्सप्लेनेशन आप नहीं कह सकते, एक दो मिनट का आपको टाइम मिलेगा, लेकिन उसमें भी जो है इसके बारे में आपको जो है डिबेट के लिए पैसेज दिया हुआ था। फिर है पीयर ग्रुप। पीयर ग्रुप का मतलब होता है साथी जो समूह है, क्या है, साथी समूह या आपके जो सहपाठी है वो समूह है। उस पीयर ग्रुप में था कि पीयर ग्रुप के जो है एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या होता है, मतलब आप अपने आसपास में जो फ्रेंड सर्कल है या जो आपके आसपास में जो साथी लोग हैं उन लोगों से आपको फायदा क्या है और क्या उन लोगों से आपको जो है नुकसान हो सकता है, यही इसमें था। फिर है पीयर प्रेशर। अब पीयर प्रेशर का मतलब होता है आपके जो साथी है उनका दबाव, समूह जो होता है एक समूह है उस समूह का दबाव। मान लीजिए आपके समूह में मान लीजिए पाँच या दस लोग हैं, बाकी सब पढ़ने में होशियार है, आप लोग जो है या आप में से कोई एक जो पुअर है या आप में से जो साथी है बाकी सारे के सारे धनवान है, आप में से कोई गरीब है, तो उन सब का धनवान लोगों या होशियार जो लड़के हैं उनका समूह पर बाकी लोगों के सदस्य पर जो है प्रभाव क्या पड़ता है, इस पर आपका था पीयर प्रेशर। फिर है रिजर्वेशन। ये हाल ही में जो अभी airforce वाला जो रैली वाला एग्जाम हुआ था 2020 jodhpur में जो रैली कंडक्ट की गई थी उसमें आपका रिजर्वेशन के रिगार्डिंग टॉपिक था आरक्षण, बहुत इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में अभी आपको पता है कि रिजर्वेशन के रिगार्डिंग बहुत सारे कुछ आंदोलन हो चुके हैं, तो रिजर्वेशन होना चाहिए या फिर रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए, इस पे आपका डिबेट था कि रिजर्वेशन होना चाहिए या फिर रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। फिर है आपका ईव टीजिंग। देखिए ईव टीजिंग का मतलब होता है कि लोग क्या करते हैं कि जो आसपास में जो लड़कियां पे फबतियां कसते हैं वो होता है ईव टीजिंग, ठीक है। तो वो जो है उसका उन पर क्या इम्पेक्ट पड़ता है या सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से ईव टीजिंग कहाँ तक उचित है या पर कहाँ तक अनुचित है, ठीक है, इस पर आपका था। फिर कह रहा हूँ ईव टीजिंग का मतलब होता है आप जो लड़कियां पर फबतियां कसना या टिप्पण, लो लड़के क्या करते हैं उनके पर किसी भी प्रकार की जो अभद्र या ठीक है हरेसमेंट के रिगार्डिंग जो भी टिप्पणी करते हैं वो होता है एव टीजिंग आपका। इसके बाद में यूज ऑफ पॉलीथीन, ये था कि पॉलीथीन जो है आपकी बैन होनी चाहिए या फिर पॉलीथीन का यूज होना चाहिए, मतलब पॉलीथीन शुड बी बैंड और नॉट, पॉलीथीन जो है बैन होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए। फिर है ब्राइब टेकिंग एंड गिविंग, यहाँ आपका जो ये था ब्राइब टेकिंग एंड गिविंग का मतलब होता है रिश्वत लेना और देना कहाँ तक उचित है, ठीक है, यदि उचित है तो क्यों और अनुचित है तो इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है सोशल स्टेटस पर या सामाजिक जो है स्थिति पर उसका। फिर आपका था पॉल्यूशन, ठीक है, पॉल्यूशन पर टॉपिक था और पॉल्यूशन का मतलब ये था कि पॉल्यूशन के जो है ग्राउंड्स क्या है, मतलब उसके कारण क्या है, कैसे हम पॉल्यूशन को जो है रिड्यूस कर सकते हैं, पॉल्यूशन का जो है ह्यूमन बीइंग पर उसका इम्पेक्ट क्या पड़ता है, ये जो है पॉल्यूशन के रिगार्डिंग आपको टॉपिक में दिया हुआ था। इसके बाद में है टेलीविज़न। अब टेलीविज़न पर भी ये चीज़ थी कि टेलीविज़न का जो है अपनी सोशल लाइफ पर या जो बच्चे हैं उन बच्चों पर उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है, या टेलीविज़न पर जो प्रोग्राम जो आते हैं उन प्रोग्राम का हमारे ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है या क्या इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। ये था आपका टेलीविज़न। ये जो पहले साल वाले बहुत सारे टॉपिक जो है आए हुए थे। अब मैं आपको वो टॉपिक बता रहा हूँ जो आपको airforce हाल ही में जो रैली संपन्न हुई थी उस रैली में पड़े थे। आपका पहला आपका पड़ा था इसमें टोबैको, ये अभी रैली वाला था, ठीक है, टोबैको। और टोबैको पर ये था कि टोबैको के जो है डिसएडवांटेज क्या है और इसका ह्यूमन बॉडी पर आपका जो है इम्पैक्ट क्या पड़ता है, ठीक है। टोबैको के डिसएडवांटेज क्या है और ह्यूमन बॉडी पर टोबैको का क्या टोबैको का इम्पैक्ट क्या पड़ता है, ये टॉपिक हाल ही में जो रैली संपन्न हुई थी उस रैली में दिया गया था। उसके बाद में आपका था नेक्स्ट सोशल मीडिया। क्या था? Social media. अब इस सोशल मीडिया ये टॉपिक पहले भी बहुत बार आ चुका है, ठीक है। ये टॉपिक जो अभी करवा रहा हूँ सारे पहले आ चुके हैं, लेकिन अभी जो रैली में आए हैं उनमें देखिए सोशल मीडिया पर आपका था एडवांटेज और उसके जो है डिसएडवांटेज क्या है, एडवांटेज एंड जो है डिसएडवांटेज, मतलब सोशल मीडिया है उस सोशल मीडिया का आप पर क्या एडवांटेज है और उसका क्या डिसएडवांटेज है। थर्ड जो इसका पड़ा था अभी, इसका पड़ा था आपका न्यूज़पेपर का, ठीक है। जो न्यूज़पेपर है उससे आपको फायदा क्या है, मतलब आप वही चीज disadvantage and advantage of newspaper, newspaper से आपको क्या फायदा है और न्यूज़पेपर यदि नहीं आए तो नुकसान क्या हो सकता है, ठीक है। इसके बाद में पढ़ा था अभी जो रिजर्वेशन मैंने आपको बता दिया था, रिजर्वेशन पहले भी कई बार एक नहीं कहीं बैचेज में जो है आपका रिजर्वेशन का टॉपिक पढ़ चुका है। फिर अभी आपको लेटेस्ट पढ़ा था क्रैकर्स, क्या पढ़ा था? क्रैकर्स। क्रैकर्स जो फटाके हैं, पटाखे जो है, अब ये था कि क्रैकर, ये भी टॉपिक पहले पढ़ चुका है। मैं फिर कह रहा हूँ जीडी में लगभग टॉपिक सारे के सारे आपके रिपीट होते हैं। क्रैकर्स का टॉपिक भी पहले पढ़ चुका है। Crackers should be ban और नॉट, क्रैकर्स को जो है बैन किया जाना चाहिए या फिर नहीं किया जाना चाहिए। तो ये है टॉपिक आपका जीडी वाला। अभी airforce के हाल ही में रैली में जो एग्जाम पढ़े थे टॉपिक, एक फिर क्या ध्यान रख रहा, रैली में जो टॉपिक पढ़े हैं वो टॉपिक इस बार आपके जीडी में पढ़ने की भी बहुत ज़्यादा संभावना है, ठीक है। और उसके बाद में पढ़ा था आपका प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन, ठीक है।
ठीक है, प्राइवेटाइजेशन ऑफ इंडियन रेलवे, ये टॉपिक भी आपका पहले कई बार पढ़ चुका है। Privatisation of Indian railway, Indian railway का जो है प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेटेशन मतलब निजीकरण जो है इंडियन रेलवे का होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, ये भी आपका इस रैली में पड़ा है। उसके बाद में फीमेल फोर्टिसाइड, ये टॉपिक नया पड़ा है। ठीक है, आपका जो है फीमेल फोर्टिसाइड ये टॉपिक इस बार पढ़ा है, ये पहले आपका नहीं पढ़ा था। फीमेल फोर्टिसाइड का मतलब होता है कन्या भ्रूण हत्या। ठीक है, ये नया पढ़ा था, कन्या भ्रूण हत्या जो है कहाँ तक ये, ठीक है, रीजन क्या है इसके, ठीक है, और क्या इसका जो है अपने समाज पर इसका आने वाले टाइम में या वर्तमान में इसका इम्पेक्ट पड़ता है। फिर है इसका बाद में पढ़ा था आपका ओबेसिटी। फिर है देखिए ये जो ओबेसिटी है ये भी आपका कई बार पहले पढ़ चुका है। मोटापा जो होता है, ठीक है, मोटापा भी कई बार आपका पढ़ चुका है। तो अप्रोक्सीमेटली आपके सामने 25 के आसपास जो टॉपिक मिले हैं, ये सारे के सारे टॉपिक कहीं ना कहीं आपको airforce की जीडी के अंदर पूछे जा चुके हैं। इसके अलावा जो हॉट इश्यूज है, जिससे मैं आपको जैसे मान लीजिए इस समय आपको दे दिया, जैसे कोरोना है, कोरोना इस समय बहुत हॉट इश्यू चल रहा है, ठीक है, या फिर आपको जो इंडो और जो चाइना की जो स्थिति है, सिचुएशन है, इंडो चाइना की जो फ्रेंडशिप या इंडो चाइना के बीच में जो युद्ध वाला मैटर हो सकता है, उसके बारे में भी आपको जो है पूछा जा सकता है। ठीक है, ये जो टॉपिक है आप मेरी ओर से आपको ये सजेशन किया जाता है कि परफेक्टली आप इनको कर लीजिएगा। और जैसे ही आपका airforce का फर्स्ट फेज यानी रिटन एग्जाम वाला आपका रिजल्ट आ जाएगा PaiDefenceacademy में, उसके दूसरे दिन जो है आपको जीडी की निःशुल्क तैयारी करवाई जाएगी, चाहे वो पाई का स्टूडेंट रहा हो कोचिंग का, या फिर किसी जे किसने जिसने सेल्फ स्टडी की है और वो airforce में रिटन एग्जाम क्लियर कर चुका है, तो उसको हेल्प के लिए हम फ्री ऑफ कॉस्ट जीडी की तैयारी करवाएंगे। जीडी के साथ साथ आपका एडेप्टेबिलिटी टेस्ट जो होता है उसकी भी तैयारी करवाएंगे, और एडेप्टेबिलिटी टेस्ट में क्वेश्चंस आपके कैसे पढ़ते हैं उसके लिए भी जो है लक्ष्मण सर के द्वारा आपको जो है एक वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें काफ़ी क्वेश्चन पिछले सालों का जो एग्जाम है उस एग्जाम में पड़े हुए हैं। ठीक है, थैंक यू।